हेलो गैस, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने आधार काड में अपना नाम, मुबाइल नमबर, डेट अब बर्थ और आड्रस कैसे अपडेट कर सकते हो या फिर चेंज कर सकते हो तो बिना कोई टाइम गवाए तो चलिए शुरू करते हैं तो आपको सबसे पर अपना क्रूम ब्राउजर उपन करना है क्रूम ब्राउजर उपन करने बाद आपको सर्च में टाइप करना है UDAI UDAI टाइप करने बाद आपको सबसे उपर देखते रहेगा माय आधार उस पर आपको क्लिक करने का है मैं आधार पर क्लिक करने बद आपको कई सार आप्शन दिखाए देते रहेंगे आपको देखने को मिलता रहेंगे अपडेट आधार, गेट आधार, आधार सर्वीसेज आपको गेट आधार पर क्लिक करना है Get Adar पर व क्लिक करने पाद आपको देखने को मिलेगा कई सारे option Book Appointment, Check Status, Download Adar Agency, Book Appointment पर जाना है Book Appointment पर जाने पाद आपको कई सारे option देखने को मिलेगा आप देख सकते होगे, वहाँ पर आपको Site Adar, Enrollment, Name Update, Address Update, Mobile Number Update, Email ID, Date of Birth और भी कई सार ओप्षन देखने के मिलते रिएगे अब आपको नीचे आना है नीचे आने के बाद आपको second one and option पर जाना है book and appointment वादे पर तो process to book and appointment कर लेने का Second one और आपको देखने के मिलता रहेगा कि अब आपको यह आप मोबाइल नमबर डालने अपना, आप कोई भी नमबर डाल सकते हैं, जो आधारगार बें लिंक नहीं तो भी चलेगा, अब आप अपना मोबाइल नमबर डाल लेजिए, मोबाइल नमबर डालने वाद आपको नीचे capture डालना पड़ेगा, same as it is, नीचे व इस बॉक्स पर डालना है, तो चले ओटीपी डाल लेते हैं, अब ओटीपी डालने वाद आपको submit otp पर क्लिक करना है, अब submit otp क्लिक करने वाद आपको देखने को मिलता रहेगा, कि दो option देखने को मिलता रहेगा, पहला है new enrollment, अगर आपको नया आधार कड बनाना है तो आ हमें mobile number update करना है, तो हम second option पर क्लिक करते है, update आधार, update आधार पर क्लिक करने वाद आपको कई सार option देखने को मिलते रहेगे, आपको नीचे name, gender, date of birth, mobile number update, email id, address, biometric, उससे बिला आपको आपको अपना नाम डालना पड़ेगा पूरा, जो आधार काड पर है आपका, तो चल आपको नीचे आना है, mobile number वाले पर box पर, क्योंकि हमें mobile number update करना है, तो बॉक्स पर टिक कर लेंगे, अब आपको प्रोसीड करना है, प्रोसीड पर क्लिक करने बाद आपको एक pop-up देखने को मिलते हैं, अब आपको उस पर off-kick कर लेने का है, अब आपके सामने इंटरफेस open हो जाएगा, अब नीचे आप देख पाते रहेंगे आपको mobile number, अगर आपको यह mobile number update करना है तो आप वही रखना, अब दुसरा रखना तो आप चेंज भी कर सकते हैं, तो हम चेंज कर लेते हैं, ठीक है, तो चलिए हम अपना नया mobile number डाल लेते हैं, नया mobile number डालने पर आपक प्रेविए पर क्लिक करना है, OTP verify होने बाद आपको save and proceed पर क्लिक करना है, अब उसके बाद आपके सामने एक page open हो जाएगा, अब इस box टापको क्लिक करना है, box टापको क्लिक करने बाद आपको submit कर देना है, submit पर क्लिक करने बाद आपका application create हो चुका है, अब आपको book appointment या फिर डाउनलूड रिसीट पर करके आप देख सकते हो तो चलिए हमें बुक अपॉइंट्मेंट पर क्लिक करना है क्योंकि हमें अपॉइंट्मेंट लेना पड़ेगा अब आपको कई सारे ओप्शन देखने को मिलते रहेंगे अब आप इस्टे अपना पिन को डाल के अपने नस्दी की आधार सेंटर का ओफिस देख सकते हो और वहाँ पर अपॉइंट्मेंट अपना बुक कर सकते हो ठीके तो चलिए अपना पिन को डाल लेते हम अपगे डेट पिन को डालने वाद आपके नस्दीगी आधार सेंटर का नाम आपके सामने आ चुका है या फिर आज आएगा अब उस आधार सेंटर के बुक अपांडमेंट पर क्लिक करके आप अपने आपांडमेंट बुक कर सकते हो अब आपको यहाँ पर कही सारे डेट देखने को मिलते कर नहीं अज कर सकते हो आज की वीडिए में बस इतना ही धन्य बाद